नमस्कार, आप देख रहे हैं बड़ी बहस, मैं हूँ आपके साथ आलोक। अपराधियों से निपटने के लिए यूपी पुलिस ने ऑपरेशन क्लीन शुरू किया तो ताबड़तोड़ एनकाउंटर होने लगे। कोई शक नहीं कि कोई खूंखार अपराधी पुलिस के हत्थे चढ़े। माथे पर शिकन तब आनी शुरू हुई जब बदमाशों के साथ साथ बेकसूर भी बलि का बकरा बनने लगे। पिछले बहत्तर घंटों की बात करें तो यूपी पुलिस ने 24 एनकाउंटर कर बदमाशों पर शिकंजा कसा। लेकिन इसी दौरान अपने कंधे पर लगे स्टार बढ़ाने के लिए कुछ पुलिसकर्मियों ने वर्दी को दागदार कर दिया। हम बात कर रहे हैं नोएडा के सेक्टर 122 में हुई घटना की, जहाँ जितेंद्र यादव नाम का जिम ट्रेनर फर्जी मुठभेड़ का शिकार बन गया। जितेंद्र बहन की सगाई की रस्म से वापस नोएडा लौट रहा था। रास्ते में चेकिंग के दौरान सब इंस्पेक्टर विजय दर्शन ने उन्हें रोका और उन्हें गोली मार दी। कहा जा रहा है कि प्रमोशन के लालच में इस एनकाउंटर को अंजाम दिया गया। मामला मीडिया में उछाला तो पुलिस के आला अधिकारी डैमेज कंट्रोल में जुट गए। दरोगा विजय दर्शन को गिरफ्तार कर लिया गया और चार पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया। एसएसपी लव कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि एनकाउंटर जैसी कोई बात ही नहीं है। ट्रेनी दरोगा शराब के नशे में था। अब जहाँ जितेंद्र के परिजन मामले की सीबीआई जाँच की मांग पर अड़े हुए, वहीं इस मसले पर सियासत भी तेज हो गई है। इस मामले की गूंज राज्यसभा में भी सुनाई दी। समाजवादी पार्टी के सांसदों ने स्थगन प्रस्ताव लाते हुए इस पर तत्काल चर्चा कराने की मांग की और जमकर हंगामा किया। यह कोई पहली घटना नहीं है। इससे पहले नोएडा के सुमित गुर्जर एनकाउंटर पर भी सवाल खड़े हुए थे। सुमित एनकाउंटर मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने साल 5 अक्टूबर को सरकार को नोटिस भेजकर जवाब तलब किया था। वहीं मथुरा में 18 जनवरी को बदमाशों के साथ हुई मुठभेड़ में एक आठ साल के बच्चे की मौत भी हो गई। ये सब कुछ तो बस मामले हैं, एनकाउंटर की पॉलिसी भर सवाल खड़े करते हैं। कुल मिलाकर इनाम और प्रमोशन के लालच में सरकार की तरफ से मिली छूट के बाद पुलिस वालों में एनकाउंटर को लेकर गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। लेकिन जब नियत में खोट हो तो यही छूट घातक साबित हो जाती है।
तो प्रदेश में बढ़ रहे अपराध पर नकेल कसने के लिए ताबड़तोड़ मुठभेड़ों का सिलसिला जारी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की यूपी पुलिस एक बार फिर मिशन क्लीन मोड में आ चुकी है। उत्तर प्रदेश में बीते 48 घंटे में पुलिस और बदमाशों के बीच 16 मुठभेड़ें हुई हैं, जिसमें 24 दुर्दांत अपराधियों को धर दबोचा गया। तो यूपी में ऑपरेशन क्लीन, ये तस्वीरें बताने के लिए काफी हैं। शामली, चित्रकूट, मथुरा, सहारनपुर, बुलंदशहर और गाजियाबाद की ये तस्वीर है। तो प्रदेश में कानून व्यवस्था के नाम पर हो रहे एनकाउंटर पर सरकार पीठ थपथपा रही है, लेकिन किस तरीके से फर्जी एनकाउंटर भी साफ तौर पर सामने आ रहे हैं। तो ताबड़तोड़ एनकाउंटर होने लगे, कोई शक नहीं कि खूंखार अपराधी पुलिस के हत्थे चढ़े। माथे पर शिकन तब आनी शुरू हुई जब बदमाशों के साथ बेकसूर भी बलि का बकरा बनने लगे। पिछले बहत्तर घंटे की ही अगर बात करें तो यूपी पुलिस ने 24 एनकाउंटर पर बदमाशों पर शिकंजा कसा और ये तस्वीरें शामली, चित्रकूट, मथुरा, सहारनपुर, बुलंदशहर और गाजियाबाद की बताने के लिए काफी है कि एनकाउंटर तो खूब हो रहे हैं, लेकिन फर्जी एनकाउंटर भी कहीं ना कहीं ज्यादा हो रहे हैं। तो क्या प्रमोशन के लालच में फर्जी एनकाउंटर हो रहे हैं या सरकार ने खुली छूट दे दी है कि हां अपराधियों को मार के लाओ? ऐसे तमाम सारे सवाल हैं जिनके जवाब आज हम आए हुए मेहमानों से लेने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मामला कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था से जुड़ा हुआ है, सुरक्षा व्यवस्था से जुड़ा हुआ है। सबसे पहले आए हुए मेहमानों से अपने दर्शकों का तारुफ करा दें। हमारे साथ बीजेपी की तरफ से नवीन श्रीवास्तव जी हैं, स्वागत है नवीन जी, नमस्कार। समाजवादी पार्टी की तरफ से संदीप जी हैं, संदीप जी नमस्कार, स्वागत है आपका। रिटायर्ड आईपीएस श्रीधर पाठक जी हमारे साथ हैं, श्रीधर जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है। वरिष्ठ पत्रकार अजय कुमार जी हैं, अजय जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम हर बार कहते हैं, आपसे जानने और समझने की तमाम सारी चीजों को जानने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन पहला सवाल मेरा नवीन जी से। नवीन जी, पिछले अगर बहत्तर घंटे की बताएं, बात करें तो यूपी पुलिस ने 24 एनकाउंटर कर बदमाशों पर शिकंजा कसा है, लेकिन इसी दौरान अपने कंधे पर लगे स्टार बढ़ाने के लिए कुछ पुलिसकर्मियों ने वर्दी को दागदार कर दिया है। क्या हो रहा है ये?
देखिए आलोक जी, निश्चित रूप से नोएडा की यह घटना बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म।
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जो पुलिस को निर्देश दिए वो दिए कि आप अपराधियों के खिलाफ खुल के कार्रवाई करें, वो कितने ताकतवर हैं, किस पार्टी के हैं, किस जात के हैं, किस मजहब के हैं, यह न ध्यान देकर अपराधी को अपराधी की तरह ट्रीट करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस हिसाब से उत्तर प्रदेश की पुलिस लगातार कार्रवाई कर रही है।
हम्म।
नोएडा की जो घटना हुई उसमें जो प्रथम दृष्टया चीजें सामने आई कि विवाद हुआ, वहां दरोगा ने गोली चलाई, उसको इनकाउंटर का रूप देने की कोशिश की, लेकिन उच्चाधिकारी ने संज्ञान लेकर दरोगा को गिरफ्तार भी किया, बाकी उसके चार जो सहयोगी थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई हुई।
हम्म। हम्म।
मेरा यह व्यक्तिगत रूप से आलोक जी मानना है, पार्टी लाइन पर भी, कि देखिए जो भी संवैधानिक प्रावधान है, कानून है या कार्रवाई के तरीके हैं, उसका सही ढंग से पालन होना चाहिए।
जी। हम्म।
और कहीं ना कहीं अगर अति उत्साह में या किसी प्रकार से कोई अधिकारी या कर्मचारी उसका उल्लंघन करता है तो हमारी सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है कि इस तरह की चीज़ों को हतो हतोत्साहित भी हतोत्साहित भी किया जाएगा और उनके खिलाफ कार्रवाई भी।
हम्म। नहीं नहीं, चलिए आपने माना तो सही ढंग से पालन नहीं हो रहा है, इसका मतलब अधिकारी अधिकारी सुन नहीं रहे मुख्यमंत्री जी की, इसका मतलब ये है।
नहीं नहीं, अधिकारी दे, दे, अधिकारी सुन रहे हैं, अधिकारी उसी हिसाब से काम भी कर रहे हैं।
हाँ हाँ जी।
और आपको मैं बता दूं, देखिए अभी आपने जो अभी उसके पहले बोल रहे थे कि इनकाउंटर्स हुए तो उसको फर्जी, देखिए इनकाउंटर्स तो इस स्तर तक के हुए कि एडीजी रैंक का अफसर मेरठ जोन के एडीजी खुद मुठभेड़ में गए, खुद उनके बुलेट प्रूफ पर गोली चली, एक हमारा जवान जो है शहीद भी हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसा नहीं है, पुलिस कार्रवाई कर रही है। और जब पुलिस पहले क्या होता था कि अपराधियों को सिर्फ पैसेज दिया जाता था, किस पार्टी के हैं किस उसके हैं।
हम्म।
आज के तारीख में अपराधियों को कोई पैसेज नहीं दिया जा रहा है। अपराधी अगर पुलिस का सामना कर रहे हैं, गोली चला रहे हैं, तो पुलिस गोली का जवाब गोली से दे रही है। हाँ, यह जो घटना हुई है यह निश्चित रूप से पुलिस के जो इरादे हैं, जो सरकार के इरादे हैं, उनको डिस्टर्ब करने वाली है।
हम्म।
लेकिन हम भविष्य में इस कोशिश करेंगे कि इस तरह की कोई घटना उत्तर प्रदेश में न हो, जिससे उत्तर प्रदेश की जो बात जी
लेकिन हर घटना के बाद एक ही जवाब मिलता है कि हाँ हम कोशिश करेंगे। हाँ, आखिर कोशिश क्यों नहीं कामयाब हो पा रही है?
नहीं को, कोशिश भी हो रही है, कार्रवाई भी हो रही है।
सब कमी कहां पर है?
देखिए जिन्होंने लापरवाही की उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है।
चलिए इस सवाल का भी मैं जवाब लूंगा। हर हर कार्रवाई के बाद यही होता है कि एक आश्वासन दिया जाता है, हर बार यही होता है, चाहे वो गाजियाबाद की बात करें, चाहे वो एटा की बात करें, मथुरा की बात करें, बुलंदशहर की बात करें, हर एनकाउंटर के बाद यही तस्वीर नजर आती है।
हम किसी को बचा नहीं रहे हैं। कानून का अगर कोई उल्लंघन कर रहा है, चाहे वो बदमाश हो या पुलिस का अधिकारी कर्मचारी हो, उसके खिलाफ कानून अपनी कार्रवाई कर रहा है।
संदीप जी, सवाल यह कि आखिर ये पिछली सरकार में भी यही था, लेकिन खैर मैं ये सवाल नहीं करूंगा, नहीं तो आप कहेंगे आलोक जी आप पिछली सरकार ने जो किया वो किया, अब आप नई सरकार के बारे में आप पूछे हमने जो किया वो किया। लेकिन सवाल ये है कि हर एनकाउंटर के बाद एक सवाल उठता है कि हां जांच होगी, हमारी सरकार पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है, कब तक आखिर ये जवाब आता रहेगा?
देखिए आलोक जी, पहली चीज़ तो यह है कि एनकाउंटर को जो अपनी उपलब्धि के रूप में बताया जा रहा है, मैं बताना चाहूँगा इनकाउंटर कोई कह नहीं सकता, कोई सरकार ये नहीं कह सकती कि मैं इनकाउंटर करा रहा हूँ, करा रही हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये इनकाउंटर तो एक्सीडेंटल घटना होती है। मेरा जहाँ तक मानना है कि कोई ये नहीं कह सकता इनकाउंटर मैंने कराया।
हम्म।
इनकाउंटर तो अकस्मात नेचुरल होता है, यानी कि आप मुठभेड़ में मारे गए, पुलिस का कोई मरता है या अपराधी कोई मरता है, ये आप पचास लोगों को मार दिया ये नहीं कह सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
अगर ऐसा किया तब तो आपके ऊपर तीन सौ दो का मुकदमा बनता है कि आपने मार दिया, आप कहाँ मार रहे हैं?
हम्म। जी।
मुठभेड़ में उधर से गोली चले, इधर से गोली चले, कुछ उधर के मरे, कुछ इधर। पहले इनकाउंटर यही होता था, लेकिन इनकाउंटर को जिस तरह से उपलब्धि के रूप में बताया जा रहा है कि इस तरह से होड़ मची हुई है और जाति विशेष के लोगों को टारगेट करके मार दिया गया, वो यादव था इसलिए मार दिया गया, ये तो गलत चीज़ है।
हम्म।
कोई घटना नहीं, कोई अपराधी नहीं वो। अब आप जो है पुलिस जो है उसको आवाही लेने के लिए ऐसा लगता है निर्देश दिया गया हो जाति विशेष के लोगों को आप मारते रहिए, ये चीज़ें गलत हैं। अपराधियों को आप चिन्हित करिए, कानून अपना काम करेगा और कानून में न्यायपालिका को ये ताकत है कि वो दंडित करने की शक्ति उसके पास है।
जी। जी।
आपका काम है कि अपराधी को पकड़ना, उसको जेल भेजना। अगर मुकदमा दर्ज है तो मुकदमा दर्ज है तो उसको वो चिन्हित करके भेजना, नहीं दर्ज है कहीं एफआईआर होने की स्थिति नहीं बनी है तो उसको पकड़ना, और एफआईआर नहीं है तो आप कैसे अपराधी उसको कह देंगे।
हम्म।
इस तरह से।
चलिए, ये चीज मुझे लगता है विभाग के अधिकारी रहे हैं श्रीधर जी, वो इस बात को बखूबी समझते हैं और हमें लगता है हमारे दर्शकों को भी वो अच्छे से बताएँगे। सर, पिछले बहत्तर घंटों की बात करें तो यूपी पुलिस ने 24 एनकाउंटर कर बदमाशों पर शिकंजा कसा है, लेकिन इसमें से कुछ फर्जी एनकाउंटर भी सामने आए हैं और फर्जी को लेकर के विपक्ष एक कहीं ना कहीं संदेशा देने की कोशिश कर रहा है। ये फर्जी एनकाउंटर के चक्कर में, प्रमोशन के चक्कर में ये सब पुलिस कर रही है।
बात ये नहीं है कि प्रमोशन के चक्कर में कर रहे हैं, क्योंकि एनकाउंटर के बाद प्रमोशन देने की ऐसी कोई नीति नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
किसी सरकार में ये नीति हुआ करती थी और उसका काफ़ी दुरुपयोग हुआ, उससे पुलिस विभाग की छवि बहुत खराब हुई और ये नीति पूरी तौर पर बंद कर दी गई। अब एनकाउंटर के बाद से किसी को प्रमोशन नहीं मिलने वाला है। लेकिन जो 24 एनकाउंटर हुए हैं उसमें लोग गिरफ्तार किए गए हैं, उसमें कोई मरा नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो जब लोग गिरफ्तार किए गए हैं तो उनको वास्तव में न्यायालय के सामने पेश किया जाना है और न्यायालय उनके मामले में अलग से संज्ञान लेगा। जहाँ तक नोएडा की बात है, वो एनकाउंटर नहीं है। उस सब इंस्पेक्टर ने, जो कि अभी अंडर ट्रेनिंग है, उसको तो एनकाउंटर का अधिकार भी नहीं था, उसने ये काम किया, चाहे व्यक्तिगत दुश्मनी में किया या किसी के बहकावे में किया या कोई अन्य कारण रहा हो, क्योंकि जो आदमी जिम का ट्रेनर है वो कम से कम अपराधी नहीं हो सकता।
हम्म। बिल्कुल।
तो जो भी कारण रहा हो, और उनके एसएसपी ने तुरंत इस बात को इनकार भी कर दिया कि ये इनकाउंटर नहीं है और उनको गिरफ्तार किया गया है।
इनकार भी करा है लव कुमार ने।
लेकिन मेरा अपना सोचना है कि इस तरह के मामलों में नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का एक डायरेक्शन है, उसका पालन अवश्य किया जाना चाहिए कि इस तरह के मामलों में मजिस्टीरियल इंक्वायरी अवश्य कराई जानी चाहिए जिला मजिस्ट्रेट द्वारा।
जी।
अब उन्होंने क्यों नहीं किया ये तो,
चलिए, वो परिजन है, वो लगातार सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी सरकार की तरफ से क्लीन चिट नहीं मिली है।
और इस
अब इस पूरे मामले को लेकर के मैं जरा वरिष्ठ पत्रकार अजय जी के पास आऊंगा। अजय जी, कितना क्लीन है यूपी पुलिस का मिशन क्लीन? अब मैं जरा आपसे जानने और समझने की कोशिश करूंगा, आपकी क्या सेल्फ एनालिसिस है?
देखिए आल, आलोक, जहाँ तक बात इनकाउंटर्स की है, सही है, इनकाउंटर्स कोई जानबूझ करके नहीं होते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ होते थे, मैं नहीं कर रहा हूँ। अस्सी के दशक में जब एक ये अभियान चलाया गया था, दस उन्मूलन अभियान, विश्वनाथ प्रताप सिंह आते हो तो पकड़ पकड़ करके भी उस समय डाकू मारे गए थे।
जी।
फूलन देवी ने सरेंडर किया था, मलखान ने, वो एक अलग घटना है। लेकिन बीच में कुछ समय ये हुआ कि आउट ऑफ टर्न प्रमोशन की बात आई थी, पिछली सरकारों में था, मायावती के समय में बहुत था।
हम्म।
उस समय जरूर अपराधियों को पकड़ करके मारने की तमाम घटनाएं आई, लेकिन जब से ह्यूमन राइट कमीशन बन गया तब से इस पर भी नियंत्रण काफी हद तक लगा। देखिए, इनकाउंटर अगर कहीं होता है और सही इनकाउंटर होता है तो निश्चित रूप से मानिए उसमें कोई ना कोई पुलिस का कर्मी भी घायल होगा।
घायल हो।
बीसों ऐसे क्यों, पुलिस तो सेफ करके गोली चलाती, लेकिन डाकू जो है या अपराधी जो है या हार्डेड क्रिमिनल है, वो ये बिना देखे कि गोली किसको लगेगी, वहां कोई ना कोई या तो सिविलियन घायल होगा या पुलिस का घायल होगा।
जवाब में बिल्कुल।
ऐसे बीसों हम आप मैं पच्चीसों और मैं कहिए सैकड़ों जिन डाकुओं का मैंने साक्षात्कार लिया, उन्होंने किस तरह फर्जी इनकाउंटर होते तमाम बातें गिनाई, उसमें न जा करके। लेकिन जो ये आपकी नोएडा की घटना हुई है वाकई में बहुत निंदनीय है। जिस तरह की, और जैसा पाठक जी ने बताया, ट्रेनी दरोगा को कोई अधिकार नहीं है कि कोई इनकाउंटर करने का या गोली चलाने का।
जी।
गोली किन परिस्थितियों में चली इनकी जांच होनी चाहिए। लेकिन जिस तरह एसएसपी नोएडा ने बताया कि साहब ये आपसी दुश्मनी का मामला था या कोई ऐसी थी उसकी वजह से उसने गोली चलाई, वो घायल हुआ। लेकिन ऐसी और भी कई घटनाएं हुई जिसमें दुश्मनी की वजह से पुलिस वालों ने लोगों को मारा है, उनकी जांच होनी चाहिए। अब तो ह्यूमन राइट कमीशन भी बन गया है और हर इनकाउंटर की अब तो जांच पहले मजिस्ट्रियल जांच होती, सारी चीजें, और कई पुलिस वाले इसमें दंडित हुए।
जी। जी।
और आउट ऑफ टर्न प्रमोशन का मामला इन दिनों चल नहीं रहा है, बंद हो गया है, इस सरकार में तो बिल्कुल नहीं है। इसलिए वो बात मैं कहता हूं कि इस समय नहीं, लेकिन हाँ हुए, सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर बने हैं, मतलब फर्जी इनकाउंटर करके लोगों को मारकर, बीसों ऐसे उदाहरण हैं। और कुछ तो इनकाउंटर स्पेशलिस्ट करके पुलिस में लोग जाने जाते हैं, आज भी वो अपने को कहते हैं मैं तो इनकाउंटर, और एक डीजी तक के रहे जो अपने को इनकाउंटर स्पेशलिस्ट कहते रहे।
जी। स्पेशलिस्ट हूँ। जी। जी।
खैर वो अलग बात है, लेकिन इस समय
चलिए चलिए अब मैं नवीन जी के पास अब आ रहा हूं। नवीन जी, आप लोग जो इतना सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल कि अपराधियों के अंदर डर क्यों नहीं बिठा पा रहे हैं, बड़ा सवाल यही है। ये तो एक महज कुछ घटनाएं हो गई। पत्रकार देखिए, वरिष्ठ पत्रकार हैं नवलकांत सिन्हा, उनके ऊपर हमला हुआ। आज, आज ही राजधानी लखनऊ में एक पत्रकार पर हमला हुआ, पत्रकार की बीबी किस तरीके से वहां पर उसने बीच बचाव करा। सवाल ये कि आप लोग अपराधियों के अंदर डर क्यों नहीं बिठा पा रहे हैं, इस, इस बात को लेकर के कभी आप लोगों ने सोचा है?
देखिए आलोक जी, जब कानून व्यवस्था सुधारने के लिए पुलिस काम करती है, अभी हमने यूपी कोका लाया, संगठित अपराध को और संगठित अपराध के जरिए जो अवैध रूप से अरबों खरबों की संपत्तियां जिन लोगों ने बना रखी उनके ऊपर नियंत्रण के लिए, तो विपक्ष ने विरोध किया, विधान परिषद में उसको टर्न डाउन करा दिया।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
अभी बात हो रही थी कि ये जो घटनाएँ हुई हैं, मैं आपको एक चीज़ और अभी बताना चाहूँगा कि ये जो ट्रेनी दरोगा हैं, अभी आज ही शासन ने आदेश किया है कि इनको जो हथियार दिए गए थे उनसे ये वापस ले लिए गए हैं, ताकि कोई भी नौजवान अधिकारी अति उत्साह में इस तरह की गलतियां न करे।
हम्म हम्म
दूसरी चीज़ मैं आपको कहना कि क्या शासन का इकबाल कायम हुआ, अपराधियों में भय क्यों नहीं?
हम्म
अपराधियों में तो भय साहब ऐसा हुआ है कि उत्तर प्रदेश के बड़े बड़े अपराधियों को जेलों में हार्ट अटैक आ रही है, अपराधी जमानत तुड़ा के जेल में भाग रहे हैं।
हम्म।
पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक बहुत बड़ा अपराधी नाम है मुकीम काला, उसने कोर्ट को दरख्वास्त की कि साहब हमको कोर्ट में जब जेल से ले आया था तो हमको हथकड़ियों में जकड़ के, बेड़ियों में जकड़ के ले जाया जाए, क्योंकि भय है कि पुलिस हमको काउंटर न कर दे। देखिए अपराधियों में भय है, लेकिन है क्या, बहुत सामाजिक परिवर्तन ऐसे हुए हैं। पिछली सरकारों में जिन लोगों ने अवैध तरीके से अथाह संपत्ति कम, कमा ली है, वह नहीं, तो वह लोग जो है, जी।
नवीन जी ये सब बताने के लिए डिबेट में काफी है। आप आप हर जगह भी जेल की देख लीजिए, अभी बनारस जेल में किस तरीके से वहां पर संलिप्त गतिविधियां पाई जा रही थी, मोबाइल हर जेल में वहां पर पहुंच रहे हैं, आप लोग कहां लगाम कहां लगा पा रहे हैं, बड़ा सवाल तो ये है।
जी जी नहीं नहीं लगाम बिल्कुल बिल्कुल लगाम लगा रहे हैं, बिल्कुल हमने लगाम लगाया है।
हाँ जी हाँ।
आलोक जी देखिए, श्रीधर जी पुलिस के रिटायर्ड अफसर हैं।
हम्म
सबसे बड़ा जो पुलिस का जो है संगठित अपराध, जो बड़े माफिया गिरोहों द्वारा जिनका समाज पर एक बड़ा भय होता है, बड़ा तबका एक है।
हम्म
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की सरकार बनने का एक भी ऐसी घटना नहीं हुई।
हम्म
दूसरा बड़े अपहरण का एक उद्योग बन गया था पश्चिम उत्तर प्रदेश में विशेषकर।
हम्म
मैं आपको बताऊंगा उत्तर प्रदेश की पुलिस की जामाजी कि कुछ ऐसी घटनाएं हुई, 24 घंटे 48 घंटे के अंदर उत्तर प्रदेश के बाहर के राज्यों में जाकर हमारी पुलिस ने पकड़ भी छुड़ाई और गिरफ्तारी भी की।
हम्म जी। लेकिन पिछले एक महीने के आंकड़े अगर आपको बता दें नवीन जी, तो सबसे ज्यादा जो अपराध की घटनाएं हुई हैं, जो सबसे ज्यादा क्राइम बढ़ा है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ही बढ़ा है। मुझे लगता है अजय जी इस बात के गवाह, अजय अजय हाँ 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 जी जल्दी से, हाँ
एक एक जवाब दे दूं आलोक, आलोक जी एक मिनट आपका जवाब दे दूंगा। देखिए पश्चिम उत्तर प्रदेश में मैं एक चीज कहना चाहूंगा, कोई राजनीतिक बात नहीं कर रहा।
हाँ
देखिए पुलिस जब कार्रवाई करती है तो उसको बटाला हाउस इनकाउंटर की तरह अगर आप राजनीतिक रूप देंगे तो दिक्कतें खड़ी होती हैं।
हम्म
पुलिस को निष्पक्ष होकर काम करने दीजिए।
हम्म
पश्चिम उत्तर प्रदेश में आज हुकुम सिंह जी हमारे बीच में नहीं रहे। पश्चिम उत्तर प्रदेश में क्या भय का वातावरण हुआ था जब अपराधियों को, हत्या के अपराधियों को तत्कालीन सरकार के बड़े मंत्री ने थाने से छुड़वा दिया, क्योंकि वो एक जात विशेष के, उनके वोट बैंक विशेष के थे।
हम्म
तो इसलिए पश्चिम उत्तर प्रदेश में अपराधियों की गतिविधियां बहुत असामान्य हो गई थी। आज तो मैं तारीफ करूंगा मेरठ जोन के एडीजी प्रशांत कुमार उनके नेतृत्व में पश्चिम उत्तर प्रदेश की पुलिस का, कि उन्होंने जिस तरह से सख्ती से कार्रवाई की है, बड़े-बड़े अपराधी अपने में भय महसूस कर रहे हैं।
चलिए, ये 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 तो सीधा सीधा ये तो सीधा सीधा आप संदीप जी पर आरोप लगा रहे हैं। संदीप जी हाँ नहीं, इस बात का मुझे लगता है संदीप जी जवाब देंगे।
नहीं, आरोप नहीं, क्या ये घटना नहीं है? पूरा पश्चिम उत्तर प्रदेश आलोक जी महीनों जलता रहा सिर्फ थाने से हत्या के अपराधियों को जात के आधार पर छुड़ाने की वजह से।
संदीप जी सीधा सीधा नवीन जी का यही कहने का मतलब है कि पहले से अब बेहतर व्यवस्था हुई है, पहले बहुत ज्यादा भ्रष्ट थे।
पहले तो नवीन जी की एक बात का हम खंडन करते हैं।
हाँ
आपने कहा कि संगठित अपराध भारतीय जनता पार्टी की सरकार में बिल्कुल बंद हो गया। मैं दूर नहीं जाऊंगा, लखनऊ ही है और यहाँ पर ताबड़तोड़ डकैतियाँ हो रही, हर आदमी जान रहा है, जो सुन रहा हो सबसे देख रहा होगा।
हम्म
तो डकैती क्या संगठित अपराध नहीं? पाँच या उससे अधिक व्यक्ति जब कोई घटना करते हैं तो डकैती कही जाती है। डकैती एक संगठित अपराध की श्रेणी में आता है और ताबड़तोड़ डकैतियां राजधानी में हो रही हैं।
जी।
आप कह रहे हैं संगठित अपराध आपने रोक दिया, तो झूठ मत बोलिए, जनता देख रही है आपको। ऐसी चीज़ यहाँ कैमरे पर आप चैनल पे हैं नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जनता हंस रही होगी बैठ कर कि क्या बात कर रहे हैं।
नहीं नहीं, जनता तो उस दिन भी हंस रही थी और उसके बाद जनता रोई जब आपके सरकार के एक मंत्री ने थाने से हत्या के अपराधियों को छुड़ा दिया, जनता उस समय भी रो रही थी श्रीमान जी।
तो भारतीय जनता पार्टी नहीं, उस दिन की बात आप छोड़िए, आप आज की बात करिए। आप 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 हमेशा पे ही कहते हैं, जनता इस बात से माफ नहीं कर देगी कि उस दिन क्या हो रहा था, आज क्या हो रहा है, उसको बताइए।
आज घटनाएं हुई हैं तो हमारी सरकार ने ईमानदारी से कार्रवाई करके गिरफ्तारी की है, चार डकैत पकड़े गए।
आप उसको नहीं, क्या कार्रवाई कर दिया? डकैती हुई क्या?
नहीं, घटना हुई, बिल्कुल
डकैत डकैतों को पकड़ के जनता से के सामने हाजिर किया गया?
जी।
बिल्कुल जनता के सामने कल हाजिर किया गया,
क्या जनता का मान मर्दन रुका?
चलिए श्रीधर
क्या
जनता के सामने
जी, श्रीधर
जनता क्या
हाजिर किया गया
जी, इन
जनता आज परेशान
संदीप जी, जनता
राजनीतिक दलों की बातें
नहीं है?
के बीच ले
ये हमेशा
आज भी
जाकर शिनाख्त कराई गई है,
कोई भी सियासत घूम फिर के हर मामले को लेकर के हो जाती है।
आज भी उन गांवों में त्राई त्राई मची हुई है। आज
जनता के बीच ले
श्रीधर जी, मेरा
भी उन गांव में
जाके उन
सवाल
त्राई त्राई मची हुई है।
राजस्थानी
आपसे यह है,
आज भी उन
डकैतों की शिनाख्त कराई
कानून
गांव में
गई है।
का जी
जनता सो नहीं पा रही रात को। क्या उनकी उनकी नींद आपने हराम नहीं कर रखा है? क्या उनकी नींद वापस लौटी है उन गांवों में? क्या वहां पुलिस जाकर उनकी काम करने काम कर रही है?
चलिए आपके इस सवाल का जवाब मैं नवीन जी से लूंगा, लेकिन मैं श्रीधर जी के पास आता हूं। श्रीधर जी, सवाल ये कि कानून व्यवस्था को सुधारने का मतलब क्या फर्जी एनकाउंटर हो गया है क्या?
नहीं नहीं, फर्जी एनकाउंटर जैसी कोई चीज़ नहीं होती है।
हाँ जी।
अगर एनकाउंटर है तो है, नहीं तो फर्जी एनकाउंटर नहीं होता है।
नहीं सर, उन्नीस सौ इक्यावन में देखिए जिस तरीके से जो फर्जी मुठभेड़ का मामला है तो उसमें हाईकोर्ट तक को हस्तक्षेप करना पड़ा, तो सैंतालीस से ज्यादा पुलिसकर्मियों को सजा हुई थी उस मामले में सर।
हाँ बिल्कुल सजा हुई थी।
हाँ
तो जब वो सजा हुई है तो इसी से आप समझ जाइए कि कितनी अधिक नज़र रहती है न्यायालय की भी और वरिष्ठ अधिकारियों की भी कि सैंतालीस मामलों में और भी बहुत सारे मामलों में सजा हुई है, कई डीएसपी तक को सजा मिली है।
जी। हम्म हम्म
तो ऐसा नहीं है कि कोई फर्जी इनकाउंटर करके बच जाएगा। ये अलग बात है कि तमाम तरह के तकनीकी कारण होते हैं। इनकाउंटर इनकाउंटर है और वो अत्यंत गंभीर परिस्थितियों में आमने सामने हो जाता है। वो ऐसा नहीं है कि पहले से कोई आदेश दिया जाए इसलिए उसका पालन हो रहा है।
जी जी चलिए अच्छा जी, सवाल ये कि लगातार आपने भी नवीन जी की भी बात सुनी, डर बिठाने की बात की जा रही है, लेकिन अभी तक ये सरकार डर नहीं बिठा पा रही। आखिर इसके पीछे क्या कुछ वजह लगती है? अभी कुछ महीने पहले एक रामपुर से एक वीडियो वायरल हुआ था, कुछ लोगों ने लड़की से किस तरीके से भत्ता की, खुद ही वीडियो बनाया, खुद ही यूट्यूब पर अपलोड किया। जाहिर सी बात उन्हें पता है कि कुछ होना नहीं है। तो यही सवाल मैं इसीलिए आपसे पूछ रहा हूं कि डर क्यों नहीं सरकार बिठा पा रही है?
ये जो उसके दिमाग में डर नहीं था और वो जानता था कि हमारा तो कुछ होना होना नहीं है, क्योंकि उन्हें न्यायालय से सजा नहीं मिलनी है।
जी हाँ हम्म हम्म जी होना होना नहीं, जैसा कि सर ने कहा, अजय जी से यही मेरा सवाल है कि होना कुछ नहीं है, यही मेरा कहने का मतलब।
सजा हाँ।
इस सवाल का जवाब जरा मैं अजय जी से चाहूंगा।
सबसे बड़ी बात यह है कि डर होता है नैतिकता से, डर होता है जो व्यक्ति है शासन में उसका कितना दबाव है।
जी हाँ हम्म
कहीं ना कहीं से डर की बात अभी इस समय नहीं आई। डर कल्याण सिंह के समय में अपराधियों में हुआ था।
जी।
क्यों हुआ था? वो जानते थे कि अफसर जो है उनकी लगाम वो खींचे हुए थे। आज अफसर ब्यूरोक्रेसी जो है कहीं ना कहीं बेलगाम है, ये मैसेज गया। लेकिन जहां तक इस इनकाउंटर्स की बात है, ये फर्जी इनकाउंटर्स नहीं है। फर्जी इनकाउंटर तो हो जाते हैं, वो कोई तत्कालीन घटना वो हो, लेकिन जैसा अभी ये बताया कि लखनऊ में डकैती हुई, मैंने भी उस मामले में छानबीन की, उसमें निश्चित रूप से मैं विश्वास दिलाता हूँ जो भी अपराधी पकड़े गए वो बिल्कुल सही पकड़े गए। उन्होंने जनता के सामने यहाँ तक बताया कि मैंने अमुक घर की दो महिलाओं से बलात्कार किया।
जी।
हालाँकि वो बात छिपाई गई, जानबूझ के पुलिस ने छिपाई कि उस परिवार की बदनामी ना हो, और वो बात कहीं ना कहीं से सत्य साबित हुई।
हम्म हम्म।
इसलिए भय होना चाहिए, भय धीरे धीरे होगा, और भय अगर इस तरह से इनकाउंटर्स होते हैं, अपराधी मारे जाते हैं, तो जरूर भय होगा। अब जहां तक पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात है, संपन्न एरिया है वो, और वहां पैसे का जिस तरह से जो नवयुवक वहां के पैसे आधाधुंध ले करके जिस तरह शराबबाजी और उस तरह करते हैं, उनके अंदर भी भय व्याप्त किया जाना चाहिए।
हम्म।
मुझे तो वो भी दिन याद है कि जब कैराना में लोग मकान छोड़ छोड़ करके चले गए थे, तो अब वो स्थिति नहीं है।
मकान छोड़ के, जी जी।
कहीं ना कहीं से जनता के बीच में जो है वो सामान्य स्थापित हो रहा और अपराधियों में भय हो रहा है, इसमें दो राय नहीं।
जी। बिल्कुल, योगी जी के काम को लेकर के कभी भी कोई मंशा नहीं, लेकिन जो अफसरशाही है वो कहीं ना कहीं गुमराह कर रही। नवीन जी, आप लोग इस बात को ना कभी मानते हैं, ना कभी स्वीकार करते हैं, ना कभी स्वीकार करने की जहमत उठाते हैं। सवाल यही है कि अब 10 महीने का वक्त हो रहा है, अब चीजें कहीं ना कहीं ट्रैक पर आ जानी चाहिए, लेकिन अभी चीजें ट्रैक पर नहीं आई, खास करके लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के अगर बात करें तो।
नहीं आलोक जी, देखिए अफसरशाही का जो सबसे बड़ा है, अफसरशाही की पैटर्न निश्चित मैं पिछली सरकारों पर फिर नहीं जाऊंगा, क्योंकि आप भी बोलेंगे, हमारे मित्र शुक्ला जी भी बोलेंगे हर चीज़ पिछली सरकार, लेकिन जब परंपराएं बिगाड़ी जाएंगी, तेरहवें नंबर के आदमी को वरीयता क्रम से उठाकर डीजीपी बना दिया जाएगा, क्योंकि कहीं अपना राजनीतिक मकसद साधना था, कहीं चीफ सेक्रेटरी इस आधार पर बनाया जाएगा कि वो हमको कितना आर्थिक लाभ दे देगा।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस, इस नहीं नहीं इस इस नहीं नहीं सुन सुन यस आलोक जी, आपके इस
नहीं तो उनके यहाँ उठा देते, आपके यहाँ 25-25 दिन कोई ऐसे शहर बिना, बिना मुखिया के थोड़ी ना रहता है। कभी
वही, वही डीजी, वही
प्रश्न का जवाब दे रहा हूं।
कभी नहीं, कभी ऐसा
डीजी चार महीने,
नहीं
नहीं रहा।
वही,
नहीं मैं जब
हाँ, आप लोग
वही, वही चीफ सेक्रेटरी
मैं जवाब दे रहा हूं,
खुद करें तो बहुत
चार चार महीने रहते
अरे
अच्छा है, आप लोग।
हैं।
मैं जवाब ले लीजिए ना, जवाब ले लीजिए, कृपया पूरा बोल लेने दीजिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
हमने वह परंपरा तोड़ी, सुलखान सिंह जी को डीजीपी बनाया और उत्तर प्रदेश में राजीव कुमार जी मुख्य सचिव हुए। सुलखान सिंह जी के बाद जो 20 दिन की आप बात कर रहे हैं, देखिए वरीयता क्रम में निश्चित रूप से प्रवीण सिंह जी सीनियर मोस्ट थे, लेकिन अगर आपको याद हो तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशन में रिटायर्ड डीजीपी प्रकाश सिंह की एक कमेटी बनी थी पुलिस सुधार के लिए।
हम्म।
उसने जो प्रमुख एक बिंदु दिया था, सुझाव दिया था, उसमें यह दिया था कि पुलिस के मुखिया यानी डीजी का कार्यकाल कम से कम दो वर्ष का हो, तो प्रवीण सिंह जी उसमें नहीं आते थे, इसलिए ओम प्रकाश जी, ओपी सिंह जी को उत्तर प्रदेश का डीजीपी बनाया गया।
हम्म। हम्म। जी। जी, आप लोग अपने हिसाब से सारी चीजों का सोल्यूशन ढूंढ लेते हैं।
सम, जी नहीं, अपने हिसाब से नहीं, देखिए जी निश्चित रूप से बिल्कुल वेतन विसंगतियां थी, ट्रांसफर नहीं नहीं वह भी सारा देखिए देखिए आलोक जी, नहीं नहीं हाँ आपका मैं जवाब दूंगा, मैं आपका जवाब दूंगा अगर समय तो मेरे में जवाब जवाब सुन लीजिए।
पुलिस जो कमेटी बनी तो उसमें बहुत सारे सुझाव थे, उसमें वेतन विसंगतियों को भी दूर करने की बात थी, प्रमोशन की, वो सब कुछ नहीं आप लोगों ने करा। पुलिस वालों की, पुलिस वालों की ड्यूटी तक की बात थी, कितने घंटे ड्यूटी निर्धारित होगी, बहुत सारी चीजें थी, लेकिन कभी कोई चीज सामने नहीं आ रही है। पुलिस वालों की स्थिति जस की तस है। चलिए हाँ बताइए। हाँ हाँ
देखिए निश्चित रूप से उसमें एक सुझाव यह भी था कि प्रति सौ व्यक्ति कितने कांस्टेबल होने चाहिए, कितने पर थाने होने चाहिए।
हम्म।
लेकिन जब भर्तियाँ इस आधार पर होंगी, जाति, पंथ, मजहब और पैसे के आधार पर, और सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय उन भर्तियों को निरस्त कर देगा, तो उसकी मैन पावर की आपके पास कमी है।
हम्म।
आज हम जिस व्यवस्था में लगे, निश्चित रूप से कानून व्यवस्था को जिस स्तर पर हमको सुधारना था, शायद उसमें थोड़ी अगर उन्नीस बीस है तो उसकी एक बहुत बड़ी वजह है कि हमारे पास सिपाहियों की कमी है, हमारे पास चूंकि भर्तियां ही जो पिछले समय में हुई आवश्यकता अनुसार, नहीं कमी का रोना नहीं, जब जब बताइए चालीस चालीस हजार सिपाहियों की भर्ती निरस्त कर दिया उच्च न्यायालय ने, तो दिक्कत तो होगी।
हम्म। कमी का रोना आप लोग रोते रहिएगा, लेकिन वीवीआईपी और वीवी और वीआईपी ड्यूटी में कमी नहीं कोई भी। जी अजय जी, हमेशा कमी का रोना, कभी किसी ने ये नहीं कहा कि हाँ ये मेरी ड्यूटी में इतने लगे, चलो इसको हटा दे, चलो कभी हमेशा।
और लेकिन हाँ, हम
वो उतनी थर्टी पर जितने भी हैं उतने थर्टी परसेंट तीस परसेंट के आसपास वीवीआईपी की ड्यूटीज में लगे हुए हैं।
आप ये बताइए आलोक जी कि चालीस चालीस हजार की संख्या में सिपाही, पांच पांच हजार की संख्या में सब इंस्पेक्टर्स की भर्ती अगर इलाहाबाद उच्च न्यायालय या कोई न्यायालय निरस्त कर देगा तो कमी तो होगी ही ना।
कमी का रोना आप लोग रोते रहते हैं। हाँ जी जी अजय जी, कमी का रोना आखिर कब तक रोते रहेंगे? जो आधे थर्टी परसेंट से ज्यादा तो वीवीआईपी की ड्यूटीज में लगे हुए।
नहीं, वो भी लगे हैं,
हाँ
थर्टी परसेंट नहीं लगेगी,
पुलिस की भर्ती भी नहीं हो
हाँ
इस आंकड़े को आप
पा रही है सही ढंग से।
लगभग, हाँ आंकड़े
दुरुस्त कर लें आलोक जी,
पुलिस की भर्ती और
हैं खूब आपके, लेकिन तभी भी
तीस परसेंट कतई
ऐसा
कोई कदम नहीं उठाते,
नहीं है
नहीं, पुलिस की जो संख्या है,
जानकारी सब रखते हैं।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
हाँ हाँ जी
नहीं, ये निश्चित रूप से कि क्योंकि एक एक विधायक के बाद दो दो तीन तीन चार चार गनर तक रह रहे हैं, तो कम से कम इस पे कहीं लगाम लगनी चाहिए।
हम्म
इसका मतलब इस, इस, इस अगर दो दो गनर हैं तो कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं से ये बात साबित हो रही है कि विधायक तक भयभीत है।
इस पे कभी नहीं बात होती, इससे पुलिस एक्ट की बात नहीं कही होती है, कभी भी सरकार नहीं उठाती है। काम हो रहा है, काम हो रहा है सुरक्षा को लेकर के सब। हाँ जी
अगर वो दो दो चार चार गनर लेकर के चलते हैं तो कहीं ये बात उनको भी लगती होगी कि वो भी डरे हुए, तो वो डर निकालना चाहिए। क्यों नहीं एक ही गनर से काम चल सकता? क्यों एक पूरी की पूरी फोर्स एक एक मिनिस्टर के घर के बाहर तीस तीस चालीस चालीस पुलिसकर्मी रहते? अरे ऐसी कौन सी घटना हो जाती, कैसा कैसा कैसी ऐसी घटना हो जानी है?
तो इसका भी जवाब निकाल ही लेंगे नवीन जी। हाँ जी
आप देखिए, ये एक फैशन अगर बन जाएगा कि पुलिस की सुरक्षा में चलना है तो आप इस फैशन को रोक नहीं सकते।
हम्म
इस फैशन को खत्म करिए और कम से कम जो फालतू में पुलिस फोर्स इधर उधर लगी है, स्कॉट में चलते हैं चार चार पांच पांच दो दो स्कॉट चलते हैं, क्यों चल रहे हैं?
जी
कौन सी ऐसी बात है? अब तो हुटर की भी बात नहीं है, लेकिन आगे हुटर चले, आपका जो स्कॉट है वो हुटर बजाते हुए चले, ये एक जो परंपरा है।
जी चलिए श्रीधर जी, यहाँ पे स्टेटस सिंबल भी कहीं ना कहीं एक बार कि एक गनर मिला है, एक गाड़ी मिली है, तो हाँ साहब बड़े नेता हैं।
हाँ बिल्कुल सही है। ये तो एक गनर क्यों, उनको एक सब इंस्पेक्टर चाहिए, एक नहीं बल्कि तीन चाहिए, तीन गनर चाहिए और उसके अलावा छः कांस्टेबल चाहिए।
हाँ।
इतने से थोड़ा सा संतोष रहता है और एक दो गनर से बात वो नहीं बनती है क्योंकि वो कभी रहा कभी नहीं रहा।
हम्म।
और गनर्स जिस तरह से माननीय सम्माननीय महानुभावों के साथ रहते हैं, इससे उनके ऊपर पुलिस विभाग का कंट्रोल 50 परसेंट ख़त्म आप समझिए, क्योंकि ये नहीं पता कि वो छुट्टी गए कि नहीं गए, छुट्टी गए तो कहाँ गए, चलिए ठीक है छुट्टी गए तो वो ऑटोमेटिक गन कहाँ थी उन दिनों, पंद्रह दिन जब वो छुट्टी पर गए थे आलू बोआने के लिए तो वो गन कहाँ थी, किसके पास थी?
जी। हम्म।
क्यों? क्योंकि वो यहाँ जमा नहीं होती है पुलिस लाइन में,
खुद लेके चले जाते
जी।
तो वो थी कहाँ भाई? उसमें कोई ऐसा जीपीएस सिस्टम नहीं है जो कि ये बता सके कि हम अमुक जगह पर थे और हमने इस दौरान ये काम किया। उस दौरान उस गन ने क्या काम किया? उसने कुछ ऐसा काम ज़रूर किया जिसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं है।
वो खुद ले जाते हैं गाँव में अपना।
अपने जी, लेकिन बिल, बिल्कुल इस पर भी कहीं ना कहीं ध्यान देने की जरूरत है। सवाल यही कि एनकाउंटर राज के बाद भी कानून व्यवस्था में क्यों सुधार नहीं हो रहा है? बड़ी बहस जारी है, कुछ और भी सवालों के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक, फौरन हाजिर होते हैं। तो एनकाउंटर कितने फेयर कितने फेक, फर्जी एनकाउंटर को लेकर के आज हम बात कर रहे हैं कि आखिर प्रमोशन के चक्कर में कहीं ना कहीं जो फर्जी एनकाउंटर सामने आ रहे हैं, आखिर इसके पीछे क्या कुछ वजह है। लेकिन राजनीतिक गलियारों में अगर बात करें तो सियासत पूरी तरीके से गरमाई हुई है। समाजवादी पार्टी के सांसदों ने स्थगन प्रस्ताव लाते हुए इस पर तत्काल चर्चा कराने की मांग की और जमकर सदन में हंगामा किया। संदीप शुक्ला जी हमारे साथ हैं। संदीप जी, कोई अगर मुद्दा है तो आप लोग बहस करते, लेकिन इतना हंगामा कि राज्यसभा की कार्रवाई को ही स्थगित करना पड़ा।
बड़ा मुद्दा है, लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा है। किसी को ऐसे मार दिया जाए तो सौ लोगों की आप जान बचाएँ और एक का अनर्गल मार दें तो हमारे देश का कानून कहता है कि सौ निर्दोष, सौ दोषी भले बच जाएँ लेकिन एक निर्दोष जो है उसको सजा गलत नहीं होनी चाहिए।
हम्म। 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 जी।
तो एक व्यक्ति को ऐसे ही वो आ रहा था अपने परिवार, अपने बहन की सगाई करके कहाँ से आ रहा था और अचानक उसके घर को पता चले गोली मार दी गई है, तो ये मामूली बात नहीं है, किसी की हत्या कर दी गई ऐसे ही और आप उसकी वाहवाही लूट रहे हैं एनकाउंटर करके।
हम्म हम्म। जी। नहीं, वाहवाही की बात नहीं, कभी अगर एक विपक्ष के तौर पर हटा दिया जाए थोड़ी देर को एक आम इंसान के तौर पर कि हाँ कोई सोल्यूशन निकाले बैठ करके, कभी आप लोग हमेशा सिर्फ हंगामा ही हंगामा, हंगामा ही हंगामा।
नहीं, हमारा तो काम ही है, विपक्ष का काम ही है कि चीज़ों को जो सरकार गलत काम कर रही है उसको सदन में प्रस्तुत करना।
हाँ जी। जी।
सदन में भेजे क्यों गए हैं? राज्यसभा में हमको इसीलिए भेजा गया है, लोकसभा में इसीलिए जनता भेजती है, है कि वहाँ आवाज़ उठाएँ हम, जो भी गलत हो रहा है।
जी। नहीं, आप आवाज, आवाज उठाइए आप जनप्रतिनिधि के तौर पर हंगामा करने के लिए नहीं।
हंगामा नहीं, वो आवाज़ होती है जिसे, जिसे सत्ताधारी दल को हंगामा लगता है, और जब वही दल विपक्ष में हो जाता है तो उसको वो आवाज़ सुरीली लगने लगती है, जब वही दल विपक्ष में हो जाता है तो उसको हंगामा कहने लगते हैं।
जी जी। चलिए, आ, आपको हंगामा ही नहीं लग रहा है, चलिए जी। हाँ। जी। जी, लेकिन आप लोगों के समय में जो विपक्ष की जो भूमिका नजर आ रही वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं पिछली जो सरकारें थे उनकी थो, उनसे थोड़ा सा अलग ही नजर आ रही है कि कागज की गोलियाँ भी फेंकी जा रही हैं, एक अलग से पैरेलल विधानसभा लगाई जा रही है यूपी कोका के समय में।
तो ये तो कहने की बात है। नहीं नहीं, निश्चित तौर पर विपक्ष में विपक्ष में समाजवादी पार्टी चाहे सत्ता में रही तो काम करती है और विपक्ष में रहती है तो निष्क्रिय होकर नहीं बैठती, वो वहाँ पर सदन में अपनी आवाज़ उठाने का काम करती रही है।
आपके समय में स्थिति थोड़ी अलग ही नजर आ रही है। हाँ जी।
आगे भी यही काम करती रहेगी।
नहीं, अभी आप लोगों ने लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के और किसानों की समस्या, आलू किसानों की समस्याओं को लेकर राज्यपाल से मुलाकात की, ठीक है, ये पिछली सरकार में भी यही होता था जब बीजेपी विपक्ष में थी, लेकिन सवाल ये भी एक तरीका है, लेकिन हंगामा करना कौन सा बड़ा मकसद है, ये बता दीजिए। हाँ स, अजय जी, अजय जी, कार्रवाई स्थगित हो जाती है और देखिए जो विरोधी है उनको ये हंगामा ही नजर नहीं आता, कहते इसको कुछ और नाम से जानते हैं क्या, मुझे लगता है।
हंगामा नहीं है, सदन में अपनी बात जब कई लोग हैं, जब हमारी वो चीज़ रखेंगे।
हाँ
नहीं, देखिए आलोक, चाहे विधानसभा हो, राज्यसभा हो या विधान परिषद हो, लोकसभा हो, हर जगह किसी भी मुद्दे को उठाने के लिए बाकायदे एक कार्य संचालन नियमावली बनी।
हाँ जी।
आप नियम के तहत उठाइए उस चीज को तो स्वाभाविक रूप से उस पर चर्चा होगी, आपको अपनी बात कहने का अवसर मिलेगा और सरकार का जवाब आना भी लाजमी। लेकिन जब मैं, जहाँ तक मैं देखता हूँ उत्तर प्रदेश विधानसभा में केवल और केवल इसलिए कि वो हंगामा किस तरह से हो और किस तरह समाचार पत्रों में सरकार का वर्जन न छपे, आपका हंगामा ही छपे, और ये होता रहा। कोई भी जो आज विपक्ष में है वो जब सत्ता पक्ष में थे तो आज के जो सत्ता पक्ष के लोग हैं वो ये करते थे।
जी
ये परंपरा बंद होनी चाहिए। आपकी आवाज जनता तक पहुंचे उसके लिए विधानसभा में नियम बने हुए हैं। आप नियम इक्यावन के तहत मामले को उठा सकते हैं, नियम छप्पन कार्यस्थगन की तरह उठा सकते हैं, आप उठाइए उसको। और ऐसा नहीं है कि आप जब नियमों के तहत उठाएँगे तो आपकी बात सुनी नहीं जाएगी, लेकिन केवल और केवल प्रचार पाने के लिए आज भी राज्यसभा में ही हुआ, इतना बड़ा मुद्दा था, अगर आप नियमों के तहत उठाते, उसको रखते और सभापति विधान पर राज्यसभा को आप मजबूर करते कि हमारा ये मामला है, आप इस पे रखिए, तो निश्चित रूप से उस पर कार्रवाई हो और अच्छा खासा बहस होती और निष्कर्ष
जी बिल्कुल अच्छा खासा कहीं ना कहीं बहस चल रही थी कानून व्यवस्था के मुद्दे को लेकर, किस तरीके से नरेश अग्रवाल जी ने भी वहां पर किस तरीके से हंगामा किया। पर खैर चलिए, हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं है, शायद संदीप जी का ऐसा ही कुछ कहना है। लेकिन नवीन जी, ये जो फर्जी एनकाउंटर को लेकर के अगर बात करें, आप लोगों ने खैर खुली छूट दे रखी है, एक अच्छी बात है, क्या यही एक सरकार के पास एक विकल्प है बस, और इसके अलावा और कोई विकल्प नहीं है?
नहीं, नहीं, देखिए विकल्प हमारे पास बहुत सारे चीजें हैं।
हम्म हम्म
हम, हम यूपी कोका कानून भी इसीलिए ले आ रहे थे और हम नहीं,
सर, यूपी को का कानून को लेकर भी सवाल उठ रहे थे कि भाई जो पहले से जो कानून है वो उनका तो पालन हो पहले। हाँ हाँ जी।
जी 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 आलोक जी, मैं इस पर जवाब दे दूं। कानून पहले से भी थे। देखिए माननीय सर्वोच्च देश में कोई भी व्यक्ति कानून का उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए अदालतें हैं, लेकिन माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने दागी नेताओं पर अभी एक सरकार को निर्देश दिया कि आप इनका स्पीडी ट्रायल करिए, ये निर्देश दिया ना।
हम्म हम्म
हम भी चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो लोग संगठित अपराधी हैं उनके खिलाफ स्पीडी ट्रायल हो, इसका और उनकी, उन्होंने अपने संगठित आपराधिक गिरोहों के माध्यम से जो अरबों खरबों की संपत्ति जब जमा कर रखी है उनको, उनको गवर्नमेंट एक्वायर कर सके।
हम्म
इसके लिए ही मुख्यतः हमने यूपी कोका कानून ले आया था कि स्पीडी ट्रायल हो और गलत तरीके से कमाई हुई जो संपत्तियां हैं वो जब्त कर सके, मुख्य यही प्रावधान था। लेकिन दुर्भाग्य है आलोक जी कि चूंकि उससे हमारी जो विपक्ष की पार्टियां हैं यह सारे अपराधी उन्हीं के देखरेख में फले फूले हैं, इसलिए उन्हें दिक्कत थी और उन्होंने विधान परिषद में इसको टर्न डाउन करा दिया।
हम्म जी नहीं संदीप जी, इसका तो मतलब ये हुआ कि सारे जो हाँ हाँ हाँ
तो इस तरह से देखिए, अब अब दूसरी चीज है आलोक जी, एक चीज और मैं बता, उत्तर प्रदेश में हम कानून व्यवस्था की बात ज़रूर करते हैं, कानून व्यवस्था सुधरनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, लेकिन दुर्भाग्य है कि राजनीतिक दल जो हमारे विपक्षी हैं उनको उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था से ज़्यादा चिंता है अपराधियों के मानवाधिकार की।
हम्म हम्म हम्म
ठीक है, मानवाधिकार अपराधी का भी होना चाहिए, लेकिन मानव अपराधियों के मानवाधिकार की चिंता करने वाले लोग, हमको हमारी कानून व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह लगाने वाले लोग कभी तारीफ भी किया करें राजनीतिक रूप से हटके कि उत्तर प्रदेश की पुलिस कितनी अच्छी कार्रवाई कर रही है।
हम्म
आपने कभी सुना कि एडीजी रैंक का अफसर खुद मुठभेड़ में जाता है? अभी एक सिपाही शहीद हुआ, उसकी कहीं चर्चा नहीं हुई है अपराधियों से मुठभेड़ करते हुए। लेकिन अगर आप पूरी व्यवस्था को ये जो हमारी जाबाज पुलिस जो कार्रवाई कर रही है अपराधियों के खिलाफ, उस पर आप प्रश्न चिन्ह लगाएँगे तो क्या आप उत्तर प्रदेश की पुलिस का मनोबल नहीं तोड़ रहे हैं? आपने मनोबल तोड़ने के काम किए हैं और आप सहयोगी दलों ने। देखिए, मैं दो घटनाएँ बताना चाहता हूँ।
हम्म
आज जैसे अभी चर्चा होती है ना कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में अपराध, अपराध निश्चित रूप से आलोक जी, जब थानों में से अपराधी 302 के अपराधी सरकार यह इस आधार पर छुड़ाएगी कि वो हमारे वोट बैंक हैं, तो कानून व्यवस्था प्रभावित होगी। बटाला हाउस इनकाउंटर यूपी से नहीं था, लेकिन आप देखिए उसमें पुलिस का एक इंस्पेक्टर मोहन चंद शर्मा शहीद हुआ, लेकिन उस पर किसी ने आँसू नहीं बहाया। लेकिन एक आतंकवादी मारा गया था, उस पर एक बड़े राजनीतिक दल की नेता के लोगों ने कहा कि मैडम रात भर सोई नहीं, उनके आँसू आए।
जी।
देखिए, इनसे हमको अलग हटना पड़ेगा। हम जब कानून व्यवस्था की बात ईमानदारी से करते हैं तो हमें अपनी जाबाज फोर्स का हौसला अफजाई भी करना पड़ेगा। हाँ, अगर किसी अपराध सिपाही ने, थानेदार ने, पुलिस के अधिकारी ने कानून का उल्लंघन किया, गलती की है, तो उसकी हम सबको निंदा भी करनी है और उनके खिलाफ कार्रवाई भी करनी होगी।
जी चलिए, आपने सब इतनी बातें मानी, इतनी बड़े बड़े उदाहरण दिए, लेकिन आपके सवाल का जवाब मैं श्रीधर जी से लूँगा तो मुझे लगता है बेहतर होगा।
जी।
सर, जो एनकाउंटर्स की लेकर के हम बात कर रहे हैं, लेकिन इसी बीच अगर बात करें तो इन्हीं एनकाउंटर में जो कुछ मामले ऐसे आए हैं, चाहे वो मथुरा का ले लें, चाहे वो कासगंज का ले लें, कुछ ऐसे मामले सामने आए हैं पिछले दिनों जो बेगुनाह बेकसूर लोग भी मारे गए हैं। और इतनी बड़ी बड़ी नवीन जी ने बातें कर दी, लेकिन कभी इस चीज को कभी नहीं कहा।
नहीं नहीं, बेकसूर लोगों के मारे जाने का कोई उद्देश्य नहीं होता है कि हम किसी बेकसूर को मारेंगे।
हाँ। हम्म।
वो उस भीड़ में और उस आपाधापी में बेकसूर भी मर जाते हैं। लेकिन अगर बेकसूर को मारने का उद्देश्य है तो उसके लिए एक प्रबल न्यायिक व्यवस्था है, उसके लिए मजिस्ट्रियल इंक्वायरी का सिस्टम है और उसमें संबंधित पुलिसकर्मियों को सजा मिलती है।
जी।
कई लोगों को सजा मिली है और कई लोग जेलों में हैं, तो इसलिए <clears throat> एनकाउंटर पर कभी भी शक नहीं किया जाना चाहिए।
जी। अजय जी, सवाल ये कि जब एनकाउंटर को लेकर के जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं, तो डर को लेकर भी हमने बात की कि आखिर डर नहीं कायम कर पा रही है ये सरकार, तो ऐसे में अब क्या लगता है कि ये सिस्टम सब ऐसे ही चलता रहेगा, ऐसे ही राज्यसभा में भी ऐसे हंगामा होगा, फर्जी एनकाउंटर को लेकर के विधानसभा में भी ऐसे मुद्दों की गूंज सुनाई देगी? सवाल ये है।
नहीं, देखिए, इनकाउंटर की बात मैं फिर कहता हूँ, इनकाउंटर फर्जी नहीं होते।
हम्म।
इनकाउंटर तो वो तब पहले कभी फर्जी होते थे, मैं नहीं कहता हूँ, लेकिन जब से ये इलेक्ट्रॉनिक युग आ गया, हर एक के पास मोबाइल कैमरा है, कहाँ से पकड़, पहले तो आज से 10-20 वर्ष पहले 4-4 दिन तक थाने में बंद रखते थे और बाद में ले जा करके दौड़ा देते कि दौड़ो और पीठ पर गोली मारते थे।
हम्म।
बीसों ऐसी घटनाएं हुई थी और यही नहीं, चाहे उस समय मलियाना कांड हो, हाशिमपुरा कांड हो, दर्जनों ऐसे। लेकिन जब से ये मोबाइल युग आ गया, हर एक चीज, अब तो अगर सड़क पर कोई पुलिस वाला भी डंडा उठा लेता है तो उसका भी फोटो वायरल हो जाता है।
जी। वीडियो बना करके वायरल हो जाता है जी।
तो अब ये कहना कि किसी को पकड़ करके ले गए घर से और ले जा करके दौड़ा के मार दिया, ऐसी घटनाएं मुझे तो नहीं लगता है कि कहीं होती हैं। जब घर से पकड़ के ले जाएंगे तो तमाम लोग ऐसे हैं कि उसका वीडियो बना लेंगे। हाँ, जहाँ तक निर्दोष के मारे जाने की बात है, कभी-कभी होता है, जब भीड़ होता है, हंगामा होता है, दहशत होती है, कहीं से गोली किसी पर चलाई जाती है, लग
हम्म।
अभी जैसा मथुरा में हुआ एक आठ वर्ष का
किसी को जाती है, जी, जी
हाँ,
बच्चा।
हाँ, मथुरा में हुआ तो वो निर्दोष मरा निश्चित रूप से, लेकिन वो जानबूझ के हुआ ऐसा नहीं।
मथुरा में आठ साल का जी।
इस तरह की घटनाओं में जब कहीं गोली चलती है, दंगा होता है।
जी। चलिए, सवाल यही है कि वो जानबूझकर नहीं होता, इस पर कोई भी सवाल नहीं उठा रहा है। लेकिन नवीन जी, जो पिछले दिनों जो इतने एनकाउंटर्स की घटनाएं सामने हुई हैं, नोएडा से लेकर के ग्रेटर नोएडा से लेकर के शामली से लेकर गाजियाबाद तक, इन घटनाओं से आखिर सरकार ने क्या सबक लिया और ग्रेटर नोएडा और नोएडा में मामले में सीबीआई जांच की मांग कर रही है, तो आप लोग इसकी संस्तुति कर रहे हैं क्या कि मांग होनी चाहिए, क्यों नहीं आगे बढ़ा रहे हैं?
देखिए आलोक जी, प्रथम दृष्टया जैसे भी चीजें संज्ञान में आई उत्तर प्रदेश शासन को, तो पहले जिस दरोगा ने गोली चलाई थी उसकी गिरफ्तारी हुई 302 में, और उसके साथ के जो थे उनके खिलाफ भी मुकदमा लिखा गया, उनको भी सस्पेंड किया गया है, जांच हो रही है।
हाँ। हम्म। हम्म।
अगर पीड़ित पक्ष को ये लगता है कि इसमें पुलिस की जांच में कहीं ठीक से नहीं हो रही है तो उसमें आगे देखा जाएगा। अगर आवश्यकता पड़ेगी तो मजिस्ट्रियल जांच है, मानवाधिकार आयोग है, सीबीआई की जरूरत पड़ेगी तो वो कराएंगे हम। लेकिन अभी ऐसा कहीं से नहीं लगता है कि उस घटना की जांच में जो स्थानीय वरिष्ठ पुलिस अधिकारी हैं या प्रशासनिक अधिकारी हैं उनके द्वारा कहीं कोई कोताही बरती जा रही है।
हम्म।
वो ईमानदारी से, निष्पक्षता से उन्होंने जांच भी जांच कर रहे हैं और कार्रवाई तो उन्होंने तुरंत कर दी जो है निष्पक्षता से।
जी। चलिए संदीप जी, देखिए बिल्कुल निष्पक्ष रूप से नवीन जी कह रहे हैं, बिल्कुल जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो, सब उनकी सरकार पूरी तरीके से काम कर रही है, अपराधी जो हैं वो पूरी तरीके से बेखौफ हैं और जांच को लेकर के, तो फिर विपक्ष इतना हंगामा क्यों कर रहा है जब सब कुछ बहुत इजी वे में चल रहा है? तो हाँ।
देखिए, मेरा मानना यह है कि इनकाउंटर पे उसको आप विधिक रूप से या उसको जो है कोई ऐसा रूप नहीं दे पा रहे हैं दर्शक कि आप उसको कहें कि हम जैसे कोई घटना हुई, डकैती हुई, वहाँ पर लोगों ने फ़ोन किया, पुलिस पहुंची और पुलिस तुम्हें से पूछ रही कि आप लोगों ने क्या किया, और तब तक डकैत भग जाते हैं।
हम्म।
वहाँ अगर इनकाउंटर कर दिया होगा तो होता, मैं मानता वो ढेर हुई बढ़िया सी।
हम्म।
आप कोई हत्या करके जा रहा है उसको मार दो, कोई एक भी घटना बताइए जब उत्तर प्रदेश में कोई हत्या करके भाग रहा हो और पुलिस उसको मार दी हो, जब कोई डकैत डकैती करके भाग रहा हो उसको मार दी हो, जब कोई बलात्कारी बलात्कार करके भाग रहा हो उसको मार दी हो पुलिस पीछे से। हाँ, एक सूची बना के आप उसको लिस्टिंग करते हैं और फिर उसको धीरे धीरे कहते हैं पच्चीस हज़ार का इनामी है, पचास हज़ार का इनामी है। ये तो कोर्ट भी फैसला कर सकती है।
नहीं तो सरकार को भी तो अपनी वाहवाही लूटनी है।
आप पहले देखिए कानून व्यवस्था ठीक तभी होगी जब ये संदेश जाएगा कि घटना करने के बाद अपराधी छोड़ा नहीं जाएगा।
हाँ। जी।
घटना 20 साल पहले हुई, पब्लिक को बहुत मतलब नहीं, आज घटना हो रही है और अपराधी अपराध करके भग जा रहा है, कोई दहशत नहीं है।
जी। जी। तो नवीन जी, आप लोग ये संदेशा देने में क्यों नहीं कामयाब हो पा रहे हैं?
तो यहाँ पर
तभी विपक्ष को आप लोग कहने का मौका देते हैं।
हम लोग तो हम लोग तो संदेशा ठीक से दे रहे हैं। अब सवाल इस बात का है कि विपक्ष इसको किस आईने से देख रहा है।
तो विपक्ष या तो समझने की कोशिश नहीं कर रहा या समझा नहीं पा रहे हैं आप लोग।
जी नहीं, विपक्ष सब, विपक्ष विपक्ष समझने की कोशिश इसलिए नहीं कर रहा है कि विपक्ष की गलतियों को ही आज हम भुगत रहे हैं।
हाँ।
विपक्ष अगर कानून व्यवस्था पर ठीक ढंग से काम किए होते, देखिए आलोक जी, मेरा यह मानना है और हमारी सरकार का भी यह मानना है, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी ने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था पुलिस के अधिकारियों को कि आप जो भी कानून का उल्लंघन कर रहा है उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करिए, उनके
ये तो कल हम भी
हम्म।
संरक्षण देने वाले के खिलाफ कार्रवाई करिए, वो किस पार्टी का है, किस जात का है, पंथ मजहब है, यह मत देखिए।
हम्म।
लेकिन परंपराएं पिछली सरकारों ने खड़ी की थी। जवाहर बाग दो दो साल तक कब्जे में रहा, बाद में परिणाम क्या हुआ कि दो बड़े पुलिस अधिकारी मारे गए।
जी।
आलोक जी एक और छोटी बताऊं, कैसे पुलिस का मोराल होगा, कैसे कानून व्यवस्था कायम होगी जब आप शहीदों की शहादत में भी आप तुष्टिकरण करेंगे। एक डिप्टी एसपी की हत्या हुई दुखद, 50 लाख दो लोगों को नौकरी। एक अधिकारी, पुलिस बड़े अधिकारी की हत्या हुई दुखद तो 20 लाख और एक नौकरी। तो इस तरह का जो इस नहीं तो ये आज आज हम ईमानदारी से काम कर रहे हैं, आज हम ईमानदारी से काम कर रहे हैं।
सर ये मेरा मुद्दा नहीं है, छोड़िए, नहीं तो फिर वही फिर वही बात होगा कि योगी जी भी जाते हैं एक शहीद के शहीद के अंतिम संस्कार में, वहाँ पर भी एसी और कूलर की व्यवस्था की जाती है।
आलोक जी, हमारे लिए अपराधी अपराधी है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो।
छोड़िए, नहीं फिर यही नहीं नहीं, अच्छा आपने रुक जाइए।
देखिए आप, आप बिल्कुल हम ईमानदारी से अपराधी की कोई जात नहीं होती है।
हाँ बहुत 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 ईमानदारी की आप बात कर रहे हैं ना।
आप सुन लीजिए आलोक जी, एक बात, एक बात और, एक बात और सुनिए।
हाँ सुन लीजिए, हाँ ठीक है, ठीक है,
अभी देखिए कासगंज की घटना हुई, इतनी बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना।
हाँ।
समाजवादी पार्टी के जो थिंकर हैं, थिंक टैंक, संसद में क्या कहा उन्होंने?
हम्म।
अभी एसआईटी जांच हो रही है, सारी जांचें चल रही हैं, लेकिन जिस तरह से इनके राज में भर्तियां होती थीं, परीक्षाएं होने के पहले रिजल्ट तैयार रहता था। रामगोपाल जी ने राज्यसभा में कहा कि मर्डर करने वाला नॉन मुस्लिम है। यह शब्द किसने कहा?
जी।
कहा ना। तो आप तो अपराधी की को भी हिंदू और मुस्लिम, नॉन हिंदू और मुस्लिम नहीं, इस सरकार में, इस सरकार में कासगंज, कासगंज में कहा गया कि नहीं कहा गया, आप बताइए।
देखिए, आप पिछली सरकार पर निशाना, अब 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 अपनी सरकार की उपलब्धियों की बात करिए। रुक जाइए, रुक जाइए, नहीं नहीं रुक जाइए, मैं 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 इस सवाल का जवाब जरा मैं अजय जी से लेना चाहूंगा। अजय जी, दूसरों को लेकर के अगर बात करें तो बहुत उंगली उठाना आसान है। मैं नहीं नहीं मैं मैं आपके सवाल का रुक जाइए, मैं अजय जी से जवाब लूंगा।
नहीं, अभी तो ये कासगंज की कल चार दिन पहले की घटना है सर।
अजय जी, ये दूसरे मंत्री का उदाहरण दे रहे हैं, अरे बहुत ज्यादा दूर मत जाइए।
आप अपराधी की जात देखेंगे, आप कहेंगे कि मर्डर करने वाला नॉन मुस्लिम है।
अभी एक हफ्ते पहले के अंदर आप ही के मंत्री ने कहा कि सरकार में किस तरीके से भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। मैं मैं उनको अच्छे से या, या, याद दिलाऊंगा और इस सवाल का अजय जी से लूंगा जवाब कि जहां पर पहले दो हजार देने पड़ते थे अब पांच हजार देने पड़ रहे हैं और इस्तीफा मैं जेब में डाले घूमता हूं।
बिल्कुल आप आलोक जी, आलोक जी, आलोक जी, मेरा एक अनुरोध है, आप जरा रामगोपाल जी के इस पर बताइए ना। आप जो है
ये इनकी मंत्री के बयान है अजय जी। और ऐसे में
है और राजनीति।
हमारे मंत्री का क्या बयान है यह सुनिए।
निष्पक्षता की और पारदर्शिता की बात मत करिए तो ही अच्छा है।
पहले आप मुझको बताइए कि रामगोपाल यादव के पास कौन सी ऐसी एजेंसी है कि उन्होंने अपराधी को सिद्ध कर दिया कि नॉन मुस्लिम ने हत्या की है कासगंज में?
ट्रांसपेरेंसी की बात अच्छी नहीं लगती आप लोगों को। के मुँह से। मत करिए ऐसे। हाँ ये सब देख रहे हैं सब फर्जी एनकाउंटर क्या हो रहा है आप लोग।
आप यह जवाब मांगिए ना, कासगंज का जवाब मांगिए आप।
जी, आप लोग खौफ के साय में जनता जीने को मजबूर है। चलिए अजय जी इस सवाल का जवाब लीजिए।
रामगोपाल यादव ने किस जांच के आधार पर कह दिया कि हत्या करने वाला नॉन मुस्लिम है?
मैं मैं अजय, अजय जी से लूँगा। लेना तो अपने मंत्री जी से, अपने विभाग के मंत्री जी से जवाब लीजिए।
कौन सी एजेंसी थी उनके पास?
हाँ ठीक है ठीक है।
हत्यारों को, अपराधियों को भी हिंदू मुसलमान में मत बांटिए आप।
भ्रष्टाचार को लेकर के किस तरीके से रोक नहीं पा रहे हैं?
अरे आप अपराध पर बात करिए अभी आलोक जी, भ्रष्टाचार पर भी बात कर लेंगे आपसे हम।
आप ही के मंत्री है, आप ही के मंत्री कह रहे हैं कि, कि दो हज़ार की
देखिए
पहले आप
जगह पाँच हज़ार
देखिए आलोक
अपराध पर चर्चा कर रहे हैं, अपराध पर चर्चा कराइए आप।
देने पड़ रहे हैं। अजय जी, अजय जी इस सवाल का जवाब।
आप आप खुद बात को ट्विस्ट कर रहे हैं।
ठीक है ठीक है अजय जी, मैं अजय जी से लूँगा, इसीलिए मैं ऐसे वरिष्ठ पत्रकार को बुलाता हूँ जो राजनीतिक दलों से परे।
आलोक जी आलोक जी आलोक जी हाँ। देखिए कहीं कहीं पर सरकार की स्थिति बहुत गंभीर हो जाती है।
जी
अब इनके ही एक मंत्री ने बयान दिया, मंत्री बने हुए हैं, आपके सहयोगी दल के मंत्री हैं, किस तरह से उन्होंने कहा कि सरकार में भ्रष्टाचार बढ़ गया, जहाँ दस हज़ार की घूस होती थी वहाँ पचास हज़ार अब मांगे जाने। आपने उस मंत्री के खिलाफ क्या कार्रवाई की?
जी।
संदेश देने, मैसेज देने का काम। मैं आपने कहा कि भ्रष्ट उस समय डीजी थे और भ्रष्ट उस समय चीफ सेक्रेटरी थे, क्यों चार महीने तक उन्हीं चीफ सेक्रेटरी को आप चलाए रखे? मैसेज आपने क्या दिया शुगर डैडी को? और वही डीजी जावेद अहमद को आप फिर दो महीने तक क्यों लाते रहे? आप उसी समय बदल देते। योगी जी ने क्या कहा? यही कहा कि हम तो इसी नौकरशाही वही होती है, हम उसी से चलाते हैं।
जी।
आपने चलाया, आज स्थिति क्या है, किस विभाग की क्या स्थिति है, किस तरीके से हो रहा है, आप इसको जनता भी जानने लगी। कम से कम एक मंत्री ने इस तरह का बयान दिया, खुलेआम दिया, और वो ये कहता मैं इस्तीफा जेब में रखे रहता हूं, आप उससे इस्तीफा जेब से निकला लीजिए, आपका एक संदेश चला जाएगा।
जी,
नहीं पब्लिक में क्या जा रहा, पब्लिक पब्लिक तो
बिल्कुल, लोगों में क्या संदेश आ गया। चलिए एक एक फाइनल कमेंट में इसे आज एनकाउंटर को लेकर के मैं श्रीधर सर आपसे अब जानने और समझने की कोशिश करूँगा। हम फर्जी एनकाउंटर की बात कर रहे हैं, लेकिन कभी अगर हम वास्तविकता जाने अगर उन पुलिस कर्मियों की जो किस तरीके से दूर कहीं पड़े होते हैं, उनके कैंप लगे होते हैं, उनको अपनी दिक्कतें, इस पर शायद कितनी सरकारें आती लेकिन कभी कोई ध्यान नहीं देता है।
नहीं नहीं, सरकारों का अपना काम है और पुलिस कर्मचारी अगर कहीं दूर कैंप में पड़े रहते हैं, ये उनकी ड्यूटी है।
हाँ। हम्म।
उनको पता है, इसको कहते हैं प्रोफेशनल हैजार्ड।
जी। हम्म।
उनको पता है कि हमें कहाँ क्या करना है। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। आतंकवादी गतिविधियाँ जब बढ़ी थी तो मैलानी में जंगल के एक डाक बंगले में रात को पीएसी भेजी गई, तीस सिपाही थे, लेकिन वो उसी फर्श पर इतने थके हुए थे कि वो सो गए और जब सुबह सो करके उठे तो आठ सांप मरे हुए मिले थे।
हम्म हम्म।
उनकी शरीर के नीचे वो दब चुके थे, मर गए थे। तो अब ऐसी हालत में क्यों? क्योंकि वहाँ और कोई जगह ही नहीं है रुकने की। तो ये तो पुलिस का प्रोफेशनल हजार्ड है। सियाचिन में माइनस फोर्टी डिग्री पर सिपाही नीचे रह रहे हैं और जब वो लौट करके आते हैं तो वो कम से कम तीन साल तक घर परिवार लायक नहीं रहते हैं।
जी।
तो इससे पुलिस को कहीं कोई ऑब्जेक्शन नहीं है।
जी।
पुलिस को ऑब्जेक्शन तब होता है जब उसका मनोबल गिराने के लिए उसके ऊपर तरह तरह की टिप्पणी की जाती है।
जी जी जी। चलिए एक फाइनल कमेंट इस एनकाउंटर को लेकर के संदीप जी, आप विपक्ष के तौर पर किस तरीके से अब आप क्या कुछ सुझाव चाहते हैं और क्या सुझाव देना चाहेंगे इस नवीन जी को आज इस लाइव डिबेट के माध्यम से?
मेरा मानना यही है कि जनता केवल ये चाहती है, हमारे उत्तर प्रदेश की जनता केवल ये चाहती है कि अपराध कम हो, उसको अमन चैन मिले।
हाँ। हम्म। हम्म।
वो चाहे आप इनकाउंटर करके करते हो या आप किसी तरीके से करते हो या कोई नया कानून ला के करते हो, ये मुद्दा जनता को नहीं है। जनता को राहत चाहिए और जनता इन बातों से खुश नहीं हो जाएगी कि आप कितने अपराधी मार दिए।
हम्म।
जनता इस बात से खुश होगी कि वो अपने को सुरक्षित महसूस करे कि मैं बाहर जा रहा हूँ, लौट के घर आ जाऊंगा, रात में सोऊंगा तो चोर डकैत परेशान नहीं करेंगे।
जी। चलिए, जनता को अमन चैन चाहिए, सरकार कितनी प्रतिबद्ध है, कोशिश तो कर रही है, लेकिन क्या लगता है कि और तेजी लाने की जरूरत है?
बस।
नवीन जी?
निश्चित रूप से देखिए आलोक जी, जो अभी हमारे पास पुलिस कानून व्यवस्था को कायम करने के लिए जो कमी है, संख्या बल की कमी है, हम उसको तेजी से पूरा करने में लगे हैं।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज मेरा अनुरोध है आ, मीडिया से भी और अपने सम्मानित विपक्ष के मित्रों से भी कि कुछ चीजें ऐसी होती है जहां राजनीति नहीं होनी चाहिए और पुलिस बल अपना काम करे, इसके लिए जितना हम हमको करना है उसके साथ साथ विपक्ष की भी और मीडिया की भी जिम्मेदारी है।
हम्म। जी।
कहीं कोई गलती करता है तो उसको निश्चित रूप से उजागर किया जाए, उसको पनिश किया जाए, लेकिन कहीं अगर कोई पुलिस का जाबाज अधिकारी कर्मचारी अच्छा काम कर रहा है तो उसकी प्रशंसा भी करनी चाहिए, उसका मनोबल भी बढ़ाए जाने का काम करना चाहिए, न कि राजनीतिक रूप से आधारित कोई बयान देके उनका मनोबल गिराने का काम हो।
जी। जी।
यही मेरा अनुरोध है।
नहीं तो आप लोग क्यों नहीं सम्मानित करते? बीच बीच में विभाग में जैसे आप लोग 26 जनवरी को करते हैं, बीच बीच में और प्रोग्राम करा करिए ना, खाली आप लोग सशस्त्र सेना डे वाले।
नहीं, सम्मानित करने के लिए मेडल और या प्रमोशन ही नहीं है, लेकिन कहीं अच्छा काम हुआ।
हाँ जी हाँ, तो आप लोग प्रमोशन दीजिए ना, आप लोगों को रोक किसने रखा है?
अभी देखिए, अभी देखिए एक बहुत बड़ा आतंकवादी लखीमपुर खीरी में मारा गया, जिसके ऊपर एक लाख का इनाम था, जो जेल ब्रेक करके भागा था, लेकिन उस पर कहीं चर्चा नहीं हुई।
हाँ जी हाँ जी
एक सामान्य सी घटना।
हम्म।
बहुत सारी चीजें ऐसी हैं इसमें आलोक जी, इस पर गंभीरता से जो खराब है उसको खराब सबको एक सुर में कहना पड़ेगा, लेकिन उसी तरह से जो चीज अच्छी हो रही है, ठीक हो रही है, उसके लिए सबको कम से कम देश के हित के लिए, जनता के हित के लिए, प्रदेश के हित में सबको सही कहना पड़ेगा।
चलिए मैं एक सवाल का जवाब सर, सर अजय जी, सरकार बराबर ये कहती है कि अपराधियों को मुंह तोड़ जवाब देंगे, मुंह तोड़ जवाब क्यों नहीं मुंह तोड़ती है, जवाब क्यों नहीं देती है अपराधियों को?
देखिए ये तो एक
कमी कहां पर है, क्यों कहां पर फेल हो रहा है, किस बात को लेकर के डरती है? मुंह तोड़ जवाब देना।
नहीं, फ्लोर तो है कहीं ना कहीं से।
हाँ।
सबसे पहले जो राजनीतिक संरक्षण प्राप्त अपराधी हैं उनके दो चार के खिलाफ कार्रवाई हो जाए, आप निश्चित रूप से जाने भय जाने लगेगा अपराधियों में।
हम्म। हम्म।
सामान्य अपराधी ठीक है, बहुत से हैं, अब पहले भी है, थाने से छोड़ दिए जाते थे, जबकि दंगे के लोग ला करके मुख्यमंत्री कार्यालय में मिलाए जाते थे।
जी।
इससे मैसेज एक गलत गया। लेकिन जो राजनीतिक संरक्षण प्राप्त अपराधी हैं, सबसे पहली कार्रवाई अगर उनसे शुरू हो जाए तो निश्चित रूप से संदेश जाने लगे।
हम्म। जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अजय जी आपका भी, संदीप जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, श्रीधर जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और नवीन जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो बड़ी बहस में आज हमने फर्जी एनकाउंटर को लेकर के बहुत सारे सवाल किए मेहमानों से। तो पिछले बहत्तर घंटों की बात करें तो पुलिस ने 24 एनकाउंटर कर बदमाशों पर शिकंजा कसा, लेकिन इसी दौरान अपने कंधे पर लगे स्टार बढ़ाने के लिए कुछ पुलिसकर्मियों ने वर्दी को दागदार कर दिया। हमने आज इसी पर बात करी तो कितने फेयर कितने फेक। तो कुल मिलाकर के जनता अमन चैन चाहती है, लेकिन इसके लिए सरकार को कहीं ना कहीं ठोस कदम उठाने की जरूरत है। बड़ी बहस में इतना ही, बने रहिए LIVETODAY के साथ। लेटेस्ट अपडेट खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।